हे गाइस, कैसे हैं आप लोग। आज का ये जो वीडियो है वो हमारे इस चैनल के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बिकॉज आज से हम करने जा रहे हैं अपग्रेड। आज तक जितना भी वीडियोस आप हमारे इस चैनल पर देखते हैं, सारा जो वीडियोस है वो एक मोबाइल से ही शूट होता आ रहा है एंड आज तक हमने कैमरा का यूज़ नहीं किया। हालांकि पहले जब सब्सक्राइबर कम था तब मैं सोचता था कि जब 25 के सब्सक्राइबर हमारे इस चैनल पे हो जाएगा उसके बाद हम एक कैमरा में स्विच करेंगे, बट वो पॉसिबल नहीं हो पाया एंड अभी करीब 45 के सब्सक्राइबर के हम आसपास पहुंच चुके हैं एंड अभी हमने एक कैमरा परचेस कर लिया है, साथ ही यूट्यूब के लिए अलग से एक लेंस परचेस किया ताकि आपको बेटर क्वालिटी देखने को मिले। तो चलिए अभी स्विच करते हैं मोबाइल से कैमरा की तरफ। एंड अभी आप ये जो फुटेज देख रहे हैं ये रिकॉर्ड हो रहा है डायरेक्टली कैमरा से। तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं इस OnePlus Nord Buds 2 के बारे में। लास्ट चार पांच दिन से मैंने इसको यूज़ किया है तो सारा कुछ मैंने अच्छे से टेस्ट किया, आउटडोर में जाके मैंने कॉलिंग टेस्ट किया है, सब कुछ दिखाऊंगा, गेमिंग टेस्ट हो गया या फिर साउंड क्वालिटी कैसा मिलता है, सारा कुछ मैं डिटेल में आपको इस वीडियो में बताऊंगा। एंड वन बाई वन इन सभी पॉइंट्स को आज के इस वीडियो में कवर करेंगे, तो वीडियो को आप अंत तक देखते रहे, आपको और कोई भी वीडियो देखने का जरूरत नहीं पड़ेगा। एंड अगर आप इसका अनबॉक्सिंग देखना चाहते हैं तो इसका एक शॉर्ट वीडियो हमने ऑलरेडी चैनल पर पोस्ट कर दिया है, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप जाके चेकआउट कर सकते हैं। तो चलिए अभी बॉक्स को रख देते हैं यहाँ पर पीछे, पहले साइड में रखता था बट अभी थोड़ा सा मतलब कैमरा का एंगल चेंज करना पड़ा है। एंड बात करता है इस Nord Buds 2 के बारे में। यहाँ पर आप देखते हैं मैंने इसको व्हाइट कलर में परचेस किया था। एंड अगर सबसे पहले बात करूँ इसके डिजाइन एंड बिल्ड क्वालिटी के बारे में, तो अगर भाई केस के बारे में यहाँ पर बात करूँ तो केस का जो डिजाइन है वो मुझे बहुत ही ज़्यादा प्रीमियम सा लगा है। केस का ऊपर का जो लीड का हिस्सा है वहाँ पर एल्यूमिनियम से कवर किया गया है, तो इसके कारण आपको डुअल टोन यहाँ पर देखने को मिलता है। एंड भाई क्वालिटी भी काफी ज्यादा इंप्रूव हो जाता है। एंड नीचे के हिस्से को अगर आप देखेंगे तो ये व्हाइट कलर तो है बट उसके अंदर छोटा छोटा एक डिजाइन भी रखा गया है जिसके कारण देखने में और भी ज्यादा ये प्रीमियम लग रहा है। एंड यहाँ पर केस के सामने के साइड में आपको एक एलईडी लाइट मिल जाता है, इससे आप समझ सकते हैं कि केस में कितना बैटरी परसेंटेज बचा हुआ है। जब आप लीड को ओपन करते हैं तो ईयरबड्स में कितना परसेंटेज बैटरी बचा है वो इंडिकेट करता है। एंड लीड को अगर आप क्लोज कर देते हैं तो केस में कितना बैटरी परसेंटेज बचा है वो इंडिकेट करता है। अगर ग्रीन कलर का चल रहा है उसका मतलब बैटरी ऑलमोस्ट फुल है, अगर येलो कलर का चल रहा है तो बैटरी मीडियम है, एंड रेड कलर जलता है तो बैटरी लो है। इस तरह से आप समझ सकते हैं। हालांकि इस Nord Buds 2 में आपको हे मेलोडी ऐप का सपोर्ट मिल जाता है, तो ऐप के अंदर से जाकर आप सारा चीजें देख सकते हैं, कितना परसेंटेज बैटरी केस में बचा हुआ है, कितना ईयरबड्स में बचा हुआ है, सारा कुछ सेपरेटली आपको वहां पर शो कर देता है। पीछे के साइड में अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर आपको यूएसबी टाइप सी का चार्जिंग पोर्ट के साथ साथ आपको अलग से एक रीसेट बटन भी देखने को मिलता है। अगर आप नया कोई भी डिवाइस पे यूज करना चाहते हैं तो इस रीसेट बटन को कंटिन्यूअसली लॉन्ग प्रेस करके रहना पड़ता है, तब ये पेयरिंग मोड पे फिर से आ जाता है। एंड यहाँ पर लीड का जो मैग्नेट है वो बहुत ज़्यादा मुझे अच्छा लगा, बहुत ही स्मूथली ये ओपन एंड क्लोज होता है, बहुत अच्छा काम यहाँ पर किया गया है। एंड इसके बाद अगर बात करूँ ईयरबड्स के बारे में तो ईयरबड्स का डिजाइन भी आपको बहुत अच्छा देखने को मिल जाता है। OnePlus Nord Buds 1 के जैसा यहाँ पर सिमिलर डिजाइन का यूज किया गया है। एंड ये एक स्टीम डिजाइन का ईयरबड्स तो है बट स्टीम का जो लेंथ है वो आपको काफी छोटा मिलता है।
आप यहाँ पर क्लियरली ये चीज़ देख सकते हैं। एंड भाई क्या कंफर्टेबल डिजाइन है इसका। अगर आप लंबे समय तक यूज करना चाहते हैं, कंटिन्यूअसली चार पांच घंटा यूज करना चाहते हैं तो आप बिल्कुल इसको यूज कर सकते हैं, आपको कोई भी दिक्कत नहीं होगा। मैंने इसको कंटिन्यूअसली यूज करके देखा है। इवन अगर आप सो सो के भी यूज करना चाहते हैं ना इस तरह से, तब भी आपको कोई दिक्कत नहीं होता है। एंड साथ ही बहुत ही सिक्योर फिट के साथ आता है। अगर आप रनिंग के टाइम पे या फिर जिम के टाइम पे यूज करना चाहते हैं तो आप बिल्कुल यूज कर सकते हैं। आप चाहे कैसे भी करके भागिए, दौड़िए, कुछ भी कीजिए, आपके कान से भाई ये नहीं गिरने वाला है। साथ ही जो ईयर टिप्स है वो भी आपको काफी सॉफ्ट देखने को मिल जाता है। एंड यहाँ पर ये जो स्टील कलर का डिजाइन है, यहाँ पर आपको टच सेंसर देखने को मिल जाता है। एंड जैसे कि मैंने पहले ही कहा कि इस बड्स में आपको हे मेलोडी ऐप का सपोर्ट मिल जाता है, तो ऐप के अंदर से जाके सिंगल टच में आपको क्या चाहिए, डबल टैप में क्या चाहिए, ट्रिपल टैप में क्या चाहिए, आप खुद के हिसाब से कस्टमाइज करके यूज कर सकते हैं। तो यहाँ पर आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा। हाँ, एक चीज़ है कि यहाँ पर आपको वॉल्यूम कंट्रोल का सपोर्ट देखने को नहीं मिलता है। आप लॉन्ग प्रेस करके हो या फिर सिंगल टैप करके हो, आप वॉल्यूम को कंट्रोल नहीं कर सकते। इसके अलावा इसमें आपको I P fifty five का रेटिंग मिल जाता है, तो अगर वाटर या फिर स्वेट लगता है जिम वगैरह करते वक्त तो आप बेफिक्र इसको यूज कर सकते हैं, आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा। एंड जो ईयरबड्स है वो काफी लाइट वेट है, केस मिला के सिर्फ 47 ग्राम वेट के साथ आता है। एंड केस का जो साइज है वो भी काफी कॉम्पैक्ट है। अगर आप पॉकेट के अंदर डाल के कहीं पर कैरी वगैरह करना चाहते हैं तो आप आराम से कर पाएंगे, आपको कोई भी दिक्कत नहीं होगा। एंड केस का ऊपर का जो पूरा हिस्सा है वो आपको मैट फिनिश डिजाइन के साथ मिलता है। तो मैं लास्ट चार पांच दिन से यूज कर रहा हूँ, यहाँ पर मुझे कोई भी स्क्रैचेस देखने को नहीं मिला। एंड अगर आप लॉन्ग टाइम भी यूज करेंगे तब भी आपको कोई स्क्रैचेस देखने को नहीं मिलेगा। एंड साथ ही ईयरबड्स का जो पीछे का हिस्सा है वो आपको मैट फिनिश का मिलता है, बट सामने का जो हिस्सा है वो आपको ग्लॉसी फिनिश डिजाइन के साथ मिलता है। एंड यहाँ पर जो मैग्नेट है वो काफी स्ट्रॉन्ग है, अगर आप उल्टा करके इस तरह से करते हैं तब भी जोर जोर से करेंगे तब भी ये नहीं गिरता है। तो ये चीज़ भी आपको काफ़ी स्ट्रॉन्ग देखने को मिल जाता है। तो ओवरऑल जो डिजाइन एंड बिल्ड क्वालिटी है वो मुझे प्राइस के हिसाब से तीन हज़ार रुपये के हिसाब से भाई काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम लगा एंड बहुत ज़्यादा कंफर्टेबल ये डिज़ाइन के साथ आता है। सो डेफिनेटली यहाँ पर मुझे कोई भी कंप्लेन नहीं है, सिर्फ हाँ वॉल्यूम कंट्रोल का अगर फीचर्स रहता तो और भी बेटर यहाँ पर हो सकता था, अदरवाइज बाकी सारा चीज़ें मुझे यहाँ पर बहुत ज़्यादा अच्छा लगा।
तो गाइस अभी हम लोग एक काफ़ी बिजी एरिया में है जहाँ पर काफ़ी ज़्यादा गाड़ी वगैरह पास से गुजर के जा रहा है एंड बहुत ही ज़्यादा शोर हो रहा है। तो चलिए अभी हम लोग स्विच करके देखते हैं कि किस तरह का क्वालिटी आपको nord buds 2 के अंदर देखने को मिल जाता है एंड कितना नॉइस को कैंसिल कर पाता है। तो चलिए स्विच करते हैं।
तो अभी अभी जो मेरी आवाज़ सुन रही है ये रिकॉर्ड हो रहा है इस nord buds 2 के माइक में और जो कॉल है वो रिसीवर एंड में रिकॉर्ड है। मैं अभी काफ़ी बीच एरिया में हूँ, तो एक्चुअली माइक का क्वालिटी आपको किस तरह का मिल जाता है, मेरा आवाज़ को ये किस तरह से कैप्चर कर पाता है, वो सारा चीज़ें आप इस वीडियो से समझ सकते हैं। तो अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगा है तो वीडियो को लाइक करने के साथ साथ चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा।
सो दोस्तों आपने देखा कि किस तरह का कॉल क्वालिटी आपको इस बड्स के अंदर देखने को मिल जाता है। मैं डेफिनेटली कह सकता हूँ कमाल का कॉल क्वालिटी आपको देखने को मिल जाता है। लास्ट चार पाँच दिन में मैंने इसको यूज़ करके काफ़ी सारे incoming call outgoing call receive किया है एंड मुझे यहाँ पर कोई भी प्रॉब्लम देखने को नहीं मिल रहा था। इवन मैं काफ़ी अगर धीरे धीरे आवाज़ में बात कर रहा था तब भी जो मेरा आवाज़ है वो काफ़ी क्लियरली उल्टा साइड में पहुँच रहा था।
तो अगर आप एक tws ढूंढ रहे हैं कॉलिंग पर्पस में यूज़ करना तीन हज़ार रुपये के अंदर, तो डेफिनेटली मैं इसको सजेस्ट कर सकता हूँ कि आप इसको बिल्कुल परचेस कर सकते हैं। साथ ही जो नॉइस कैंसिलेशन है वो भी आपको काफ़ी कमाल का देखने को मिल जाता है। आपने जो आउटडोर में हमने टेस्ट किया है उसमें आप अच्छे से समझ सकते हैं, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा बिजी एरिया में जाके हम बात कर रहे थे तब भी जो मेरा वॉइस है वो काफ़ी कॉन्स्टेंटली मिल पा रहा था एंड बैकग्राउंड का जो नॉइस है उसको भाई बहुत ज़्यादा ये कैंसिल कर दे रहा था। यहाँ पर आपको डुअल माइक का सपोर्ट मिल जाता है, एक माइक आपको ऊपर के साइड में मिलता है, एक माइक आपको नीचे के साइड में मिलता है। एंड प्रैक्टिकल लाइफ में ये चीज़ काम करता हुआ मुझे दिखाई दिया। मुझे भाई इसका कॉल क्वालिटी काफ़ी ज़्यादा कमाल का लगा है एंड मैंने बहुत सारा कॉल रिसीव करने के बाद ये चीज़ आपको कह रहा हूँ, तो डेफिनेटली आप इसको परचेस कर सकते हैं। एंड हाँ, ये आपको दो अलग अलग कलर वेरिएंट में मिल जाता है, एक है ब्लैक कलर का एंड एक है व्हाइट कलर का। ये व्हाइट कलर में मैंने परचेस किया था, तो जो भी कलर आपको पसंद है उसके हिसाब से आप परचेस कर सकते हैं। एंड Flipkart एंड Amazon दोनों साइड से आप इसको परचेस कर सकते हैं, दोनों जगह पे ही अवेलेबल है। तो दोनों साइड का ही बेस्ट बाइंग लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहां से चेकआउट कर सकते हैं कि अभी ये किस प्राइस पर अवेलेबल है एंड जो भी कलर आपको पसंद है उसके हिसाब से आप यहाँ पर परचेस कर सकते हैं। चलिए दोस्तों बात करते हैं बैटरी बैकअप के बारे में। तो इस केस के अंदर आपको 480 mAh का एक बैटरी देखने को मिलता है एंड सेपरेटली जो ईयरबड्स है उसको आप सिंगल चार्ज में सात घंटे के आसपास यूज कर सकते हैं एंड केस मिला के आप 36 आवर्स तक यूज कर सकते हैं। बट कंपनी पर हम बिलीव नहीं करते, खुद से टेस्ट करते हैं। जब मैंने इसको एक्टिव नॉइस कैंसिलेशन ऑन करके टेस्ट किया तो मुझे सिंगल चार्ज में पांच घंटे का बैटरी बैकअप देखने को मिला एंड जब मैंने एक्टिव नॉइस कैंसिलेशन को बंद करके टेस्ट किया तब मुझे करीब साढ़े छह घंटे का बैटरी बैकअप देखने को मिला। तो ANC के साथ पांच घंटा बैटरी बैकअप भी मैं काफी अच्छा कहूंगा, because ANC काफी ज्यादा बैटरी कंज्यूम करता है। एंड जो केस है वो करीब 90 मिनट्स के अंदर फुल चार्ज होता है, जीरो टू हंड्रेड परसेंट एंड जो ईयरबड्स है वो करीब 60 मिनट के अंदर फुल चार्ज हो जाता है। सो बैटरी बैकअप भी आपको यहाँ पर काफी अच्छा देखने को मिल जाता है। एंड दोस्तों अगर बात करूँ इसके स्पेशल फीचर्स के बारे में तो इसमें आपको एक्टिव नॉइस कैंसिलेशन का सपोर्ट मिल जाता है, यानी कि अगर आपके रूम में कोई फैन चल रहा है या फिर बाहर में कोई टीवी वगैरह चल रहा है उसका आवाज आपके कान में आ रहा है, तो जैसे आप इस tws को आपके कान में लगाएंगे तो उसका जो साउंड है वो बहुत ही ज्यादा रिड्यूस हो जाएगा एंड ऑलमोस्ट ना के बराबर आपको सुनाई देगा। अप टू 25 डीबी तक साउंड को ये रिड्यूस कर देता है। तो ये जो फीचर्स है वो मुझे बहुत कमाल का लगता है एंड बहुत कम tws अवेलेबल है मार्केट में तीन हजार रुपए के अंदर जो ANC फीचर्स देता है इस प्राइस रेंज में। एंड ANC है तो आपको ट्रांसपेरेंसी मोड का सपोर्ट भी आपको यहाँ पर मिल जाता है। बहुत बार ऐसा होता है कि जब भी हम कान में ईयरफोन लगा लेते हैं तो अगर कोई हमें बुला रहा है तो उसका आवाज़ हमें सुनने को नहीं मिलता, या फिर अगर आपके सामने आके कोई दोस्त या फिर आपके मम्मी पापा बात कर रहे हैं तब भी आपको उनका साउंड सुनाई नहीं देता है या फिर बहुत कम सुनाई देता है। तो जैसे आप ट्रांसपेरेंसी मोड को ऑन कर लेंगे तो बिना ईयरफोन का हम जिस तरह का उनका आवाज़ सुन पाते हैं वैसा ही आवाज़ आप ईयरफोन को लगाने के बाद सुनेंगे, ट्रांसपेरेंटली वो आवाज़ जो है वो आपके कान में पहुंच जाएगा। तो ये फीचर्स भी मुझे काफ़ी कमाल का लगता है एंड बहुत ज़्यादा यूजफुल होता है अगर आप बाइक वगैरह चलाते चलाते यूज़ करते हैं या फिर बिजी एरिया में जाकर यूज़ करते हैं उस कंडीशन पे, बिकॉज पीछे से कोई हॉर्न वगैरह देता है तो वो भी आपको अच्छे से सुनाई देता है। डेफिनेटली ये एक वर्थ बाइंग है अगर आप ANC फीचर्स को यूज़ करना चाहते हैं एंड कभी आपने पहले ANC फीचर्स को यूज़ नहीं किया तो भाई कमाल का एक्सपीरियंस आपको लगेगा जब भी आप इसको यूज़ करेंगे। एंड दोस्तों अगर बात करूँ कनेक्टिविटी के बारे में तो इसमें आपको ब्लूटूथ 5.3 का सपोर्ट मिल जाता है। एंड हाँ, अगर आप एक वन प्लस का मोबाइल यूज़ करते हैं तो आपको फर्स्ट पेयरिंग का सपोर्ट मिल जाता है, यानी कि जैसे आप लीड को ओपन करेंगे पहली बार तो आपके मोबाइल के डिस्प्ले के अंदर पॉपअप आ जाएगा एंड आप इजीली कनेक्ट कर सकते हैं। बट ऐसा अदर एंड्रॉइड मोबाइल पे नहीं होता है, आपको मैनुअली कनेक्ट करना पड़ेगा, जैसे नॉर्मली हम कनेक्ट करते हैं उस तरह से। आपको कोई भी फास्ट पेयरिंग वगैरह का सपोर्ट नहीं मिलता है। एंड यहाँ पर जो कनेक्टिविटी है वो मुझे काफ़ी अच्छा लगा। अगर आपका रूम में फोन रखा हुआ, आप बाहर जाके यूज़ कर रहे हैं, बीच में एक दो ऑब्स्टिकल्स है तो आपको बिल्कुल भी प्रॉब्लम नहीं होगा। आप दस मीटर डिस्टेंस के अंदर बहुत अच्छे से यूज़ कर सकते हैं, मुझे कोई भी प्रॉब्लम देखने को नहीं मिला। एंड साथ ही जैसे आप केस की लीड को ओपन करते हैं तो नेक्स्ट टाइम से आपके मोबाइल के साथ ईजिली कनेक्ट हो जाता है। एंड जैसे आप केस के लीड को बंद करते हैं तो आपके मोबाइल से डिस्कनेक्ट हो जाता है। एंड ये जो कनेक्टिविटी टाइम है वो भी मुझे काफी कम लगा है। एंड एक और चीज की इसमें आपको डुअल पेयरिंग का सपोर्ट तो देखने को नहीं मिलता है, बट डुअल डिवाइस स्विचिंग का ऑप्शन आपको मिल जाता है। एंड ऐप के अंदर से जाके अगर आप लॉन्ग प्रेस करके रहेंगे तो डुअल डिवाइस स्विचिंग के ऑप्शन को आप ऑन कर सकते हैं। तो जैसे आप किसी भी ईयरबड्स को लॉन्ग प्रेस करके रखेंगे तो एक मोबाइल से डिस्कनेक्ट होकर दूसरे मोबाइल पे ये कनेक्ट हो जाएगा। एंड अगर आप फिर से लॉन्ग प्रेस करके रखेंगे तो दूसरे मोबाइल से डिस्कनेक्ट होकर फिर से पहले मोबाइल पे कनेक्ट हो जाएगा। एंड ये जो फीचर्स है वो भाई काफी इंपॉर्टेंट फीचर्स है। तो हाँ, इसमें आपको डुअल पेयरिंग का सपोर्ट तो नहीं मिलता, आप एक साथ में दो मोबाइल को कंटिन्यूअसली कनेक्ट करके नहीं रह सकते। बट हाँ, यहाँ पर जो डुअल डिवाइस स्विचिंग का ऑप्शन दिया गया है, इसके वजह से अगर आप एक साथ में दो डिवाइस के साथ कनेक्ट करके यूज करना चाहते हैं तो आप काफी स्मूथली एक डिवाइस से दूसरे डिवाइस में स्विच कर सकते हैं। एंड ये फीचर्स डेफिनेटली मुझे यहाँ पर काफी अच्छा लगा है। चलिए दोस्तों बात करते हैं इस OnePlus Nord Buds 2 के साउंड क्वालिटी के बारे में। एंड OnePlus की तरफ से काफी बड़ा एक 12.4 mm का डायनामिक ड्राइवर का यहाँ पर यूज किया गया। तो चलिए साउंड क्वालिटी के बारे में बात करने से पहले लाउडनेस आपको कैसा देखने को मिलता है उसका थोड़ा सा टेस्ट यहाँ पर कर लेते हैं। यहाँ से भी क्लियरली सुनाई दे रहा है, बहुत ज़्यादा क्लियर है, बहुत ही ज़्यादा लाउड साउंड मैं यहाँ पर कह सकता हूँ। एंड मैंने आउटडोर में इसको यूज़ करके देखा है तो डेफिनेटली आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा अगर आप आउटडोर में जाके इसको यूज़ करते हैं। चलिए अभी म्यूजिक को बंद कर देते हैं, अदरवाइज कॉपीराइट आ जाएगा। एंड अगर बात करूँ साउंड क्वालिटी के बारे में तो इसमें आपको डॉल्बी एटमॉस के साथ साथ डायरेक्ट की तरफ से ऑडियो ट्यूनर भी देखने को मिलता है। एंड डेफिनेटली जो साउंड क्वालिटी है वो आपको काफ़ी ज़्यादा कमाल का देखने को मिल जाता है। एंड बेस्ट पार्ट है कि ऐप का सपोर्ट आपको मिलता है, जिसके अंदर से जाके आप बैलेंस मोड हो गया या फिर बोल्ड या फिर सेरेनेड या फिर बेस मोड, अलग अलग आपको मोड मिल जाता है जिसमें आप स्विच करके यूज कर सकते हैं। इसके अलावा आपको बेस वेव का भी एक ऑप्शन मिलेगा जिससे आप बेस को कम ज़्यादा कर सकते हैं। एंड साथ ही हे मेलोडी ऐप के अंदर भी आपको इक्वलाइजर सेट करने का ऑप्शन मिलता है। एंड इसके अंदर सेट करने का फायदा यह होता है कि जो भी एप्लीकेशन आप यूज करते हैं, जो भी आप म्यूजिक सुनेंगे, हर जगह पे वो चीज़ एप्लीकेबल रहता है। आप स्पॉटिफाई के अंदर इक्वलाइजर सेट करते हैं तो वो चीज़ सिर्फ स्पॉटिफाई में ही एप्लीकेबल होता है। आप यूट्यूब में जाके कुछ म्यूजिक सुनेंगे तो वहां पर ये चीज़ काम नहीं करेगा, बट हे मेलोडी ऐप के अंदर जाके अगर आप सेट कर लेते हैं तो वो चीज़ सारे एप्लीकेशन के अंदर काम करता है।
तो इसका फ़ायदा भी आपको यहाँ पर मिल जाता है। एंड डेफिनेटली जो साउंड क्वालिटी है वो आपको काफ़ी कमाल का देखने को मिल जाता है। जो बेस है वो आपको काफ़ी डीप तरह का मिल जाता है। हाँ, अगर आप बेस बूस्टेड मोड को ऑन करते हैं तो आपको थोड़ा पंची बेस भी देखने को मिलेगा, बट मुझे बेस का जो क्वालिटी है वो काफ़ी कमाल का लगा है। साथ ही जो वोकल्स है, जो ट्रबल्स है वो एकदम शार्प एंड क्लियर देखने को मिल रहा था। And definitely under three thousand rupees के हिसाब से कमाल का आपको साउंड क्वालिटी देखने को मिल जाता है। एंड अगर आप अलग अलग जेनर का सॉन्ग सुनना पसंद करते हैं, चाहे बेस टाइप का सॉन्ग सुनना हो गया या फिर रोमांटिक क्लासिकल टाइप का सॉन्ग सुनना हो गया, सभी तरह का सॉन्ग जो है वो इसमें आपको सुनने में बहुत अच्छा लगेगा। तो अगर आप एक tws परचेस करना चाहते हैं अच्छे साउंड क्वालिटी के लिए, एंड अगर आप एक म्यूजिक लवर टाइप का इंसान है तो डेफिनेटली आप इस tws को परचेस कर सकते हैं, जहां पर आपको सिर्फ पंची बेस नहीं आपको क्वालिटी साउंड देखने को मिलता है। तो OnePlus Nord Buds 2 बिल्कुल आप परचेस कर सकते हैं, वर्थ बाइंग है अंडर 3000 रुपीज़।
दोस्तों एक चीज़ बताना मैं भूल गया था, tws को जब मैंने पहले स्टार्टिंग में उसको यूज़ करना शुरू किया था उस वक्त जो साउंड है ना वो एक कान से थोड़ा ज़्यादा मिल रहा था एंड दूसरे कान से थोड़ा कम मिल रहा था। तो साउंड मतलब जो जब भी आप सुनते हैं ना तो बीच में रहता है, नॉर्मली लगता है कि मिडिल से सुन रहे हैं, तो वो चीज़ नहीं लग रहा था, इस साइड से थोड़ा सा ज़्यादा साउंड लग रहा था। बट जैसे ही मैंने ऐप को इंस्टॉल किया उसके बाद मुझे एक अपडेट देखने को मिला, अपडेट करने के बाद वो चीज़ सॉल्व हो गया पूरा। अभी जो साउंड है वो एकदम टोटली मिडिल से सुनने को मिल रहा है। तो अगर आपने भी इस tws को परचेस किया, अगर आपको ऐसा प्रॉब्लम हो रहा है तो डेफिनेटली ऐप को इंस्टॉल करके अपडेट कर लीजिएगा, तो ये प्रॉब्लम आपका सॉल्व हो जाएगा।
सो आपने देखा कि किस तरह का गेमिंग एक्सपीरियंस आपको इस tws के अंदर देखने को मिलेगा। आपको यहाँ पर डेडिकेटेड एक गेमिंग मोड देखने को मिलता है, बट कितना milli second low latency gaming mode है वो मुझे कहीं पर मेंशन दिखाई नहीं दिया, तो वो मैं आपको एग्जैक्टली कंफर्म नहीं कर पा रहा हूँ। अगर मुझे पता चलता है तो मैं यहाँ पर मेंशन कर दूंगा कहीं पर। बट हाँ, डेफिनेटली जो गेमिंग लेटेंसी है वो मुझे काफ़ी कम लगा। तो अगर आप कैजुअल गेमिंग करना चाहते हैं तो बिल्कुल आप इस tws के साथ कर सकते हैं, आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा। सो दोस्तों अभी हम वीडियो के एंड में आ चुके हैं। अगर बात करूँ फाइनली कि आपको OnePlus Nord Buds 2 purchase करना चाहिए या फिर नहीं, तीन हज़ार रुपये देके, तो यहाँ पर मैं डेफिनेटली आपको सजेस्ट करूंगा कि आप इस tws को परचेस कर सकते हैं। जो साउंड क्वालिटी है वो आपको काफ़ी अच्छा मिल जाता है, जो कॉल क्वालिटी है वो भी मुझे बहुत अच्छा लगा। साथ में आपको यहाँ पर एक्टिव नॉइस कैंसलेशन का सपोर्ट मिल जाता है, तो ये चीज़ डेफिनेटली एक मस्ट ट्राई बन जाता है इस प्राइस रेंज के हिसाब से। इसके अलावा जो केस का बिल्ड क्वालिटी है वो आपको काफ़ी अच्छा मिल जाता है, जो, जो tws का फिटिंग है वो भी आपको काफ़ी कंफर्टेबल मिल जाता है। ANC के साथ पाँच घंटा बैटरी बैकअप भी भाई बहुत अच्छा होता है सिंगल चार्ज में, तो बैटरी बैकअप भी आपको काफ़ी अच्छा देखने को मिल जाता है। साथ ही डुअल डिवाइस स्विचिंग का ऑप्शन भी मिल जाता है, तो अगर आप एक साथ में दो मोबाइल को यूज करते हैं तो भी आपके लिए काफ़ी अच्छा ऑप्शन बन जाता है। बट हाँ, एक चीज़ मैं आपको यहाँ पर कहना चाहूँगा कि ये जो ओप्पो एनको buds 2 है ना, जो कि आपको दो हज़ार रुपये के अंदर मिलता है, जो साउंड क्वालिटी है इस OnePlus Nord Buds 2 का ऑलमोस्ट आपको इसी के जैसा ही देखने को मिलता है। इसका साउंड क्वालिटी बहुत ज़्यादा अच्छा है एंड इसी हिसाब से मैं आपको यहाँ पर बता रहा हूँ, बहुत ज़्यादा डिफरेंस आपको देखने को नहीं मिलेगा। बट हाँ, अगर आप इसके साथ कंपेयर करेंगे तो काफ़ी सारा चीज़ों में आपको अपग्रेड देखने को मिलता है। जैसे कि मैंने कहा कि कॉल क्वालिटी आपको बेटर मिलता है, ANC का फीचर्स मिलता है, जो केस का बिल्ड क्वालिटी डिजाइन वगैरह वो भी आपको काफ़ी प्रीमियम तरह का मिल जाता है। तो साउंड क्वालिटी में इससे तो बहुत ज़्यादा अपग्रेड नहीं है, बट हाँ बाकी सारा फीचर्स को अगर आप देखेंगे तो काफ़ी अपग्रेड आपको यहाँ पर देखने को मिलता है। तो हाँ, इन सारे अपग्रेड के वजह से मैं सजेस्ट करूंगा कि आप तीन हज़ार रुपये के हिसाब से इसको परचेस कर सकते हैं। उस प्राइस में भी ये एक वर्थ बाइंग है। तो अगर आप इसको परचेस करना चाहते हैं तो इसका बेस्ट बाइंग लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहां जाके चेकआउट कर सकते हैं कि अभी ये किस प्राइस पर अवेलेबल है। सो दोस्तों, वीडियो तो यहीं पे खत्म हो जाता है। अभी आप मुझे नीचे कमेंट करके बताइए कि जैसा कि मैंने पहले ही देखा कि हमने मोबाइल से इसमें स्विच किया तो क्वालिटी कैसा लगा, कितना इंप्रूवमेंट आपको दिखाई दिया, वो आप मुझे नीचे कमेंट करके बता सकते हैं। एंड क्या और चीज़ें हम इंप्रूव कर सकते हैं आगे। सो आपका सजेशन हमारे लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तो कमेंट करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। एंड अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगा तो वीडियो को लाइक करने के साथ साथ चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। इसी तरह के इंप्रूवमेंट के साथ साथ आपको क्वालिटी कंटेंट हम देने की कोशिश करते हैं। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye, thank you so much. Video देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।